Hello Guys, आज कि इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपना EPF Account का UAN Number कैसे पता करेंगे, Universal Account Number आप कैसे पता करेंगे, आज कि इस वीडियो में हम इसी के बारे में जानने वाले हैं. जैसे कि दोस्तों, आप कोई भी कमपनी में आप जॉब के लिए जौइनिंग होते हैं, तो आपका EPF account को यहाँ पर open कर जाता है तो आपको किसी को यहाँ पर आपका UN number provide company कर देती है और किसी किसी को नहीं करता है आपको पाता नहीं रहता है तो उसी के हम निकालने का तरीका बताएंगे अगर आपको UN number पाता हो जागा चाहे तो आपना पैसा आपका EPF account से आपना पैसा निकाल सकते हैं के वाइसी कर सकते हैं आप जो भी service है उसको यहाँ पर आप यूज कर सकते हैं तो आपके पास UN number उसके लिए आपको होना चाहिए आयो तो हम जानते हैं कि कैसे अपना UN number आप find करेंगे आप इसको निकालेंगे तो यहाँ पर कोई बराजर को open कर लेंगे यहाँ पर सर्च करेंगे EPF member member portal यहाँ पर EPF member portal को यहाँ पर सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखेने को मिल जागा इसको उपर आप क्लिक कर देंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखेने को मिल जागा यहाँ पर मॉवाइल नमबर को टाइप करेंगे और यह जो capture code दीख रहे है इस capture code इस box में fill up करेंगे फिर send OTP के उपर आप क्लिक कर देंगे आपके मॉवाइल नमबर पर एक OTP जागा उस OTP को इस वाले box में आप fill up कर देंगे OTP डालने के बाद देने के पास इस capture code को यहाँ पर टाइप करेंगे फिर उसको validate OTP के उपर क्लिक कर देंगे देने के बाद OTP यहाँ पर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर पूछेगा आपका नाम पूछेगा आपका अधार नमबर पूछेगा फिर इस capture code के नीचे वाले box में fill up करेंगे देन उसके बाद यहाँ पर हो जागा मैं अपना नाम टाइप करूँगा में detail डालने के बाद capture code के नीचे वाले box में fill up करने के बाद so my UAN नमबर के उपर किलिक करेंगे थोरा से यहाँ पर page refresh होगा और यहाँ पर देख सकते मेरा UAN नमबर यहाँ पर so हो चुका है दोस्तों यहाँ पर UAN नमबर मेरा हो चुका है इसी UAN नमबर से आप अपना पीएफ अकाउंट को यहाँ पर पीएफ बैलेंस को चेक कर सकते हैं तो दोस्तों मिलते हैं नेश्ट वीडियो में एक नए टॉपपी के साथ तब तक के लिए बाए